हाई गाईज वेल्कम बेक टो मैं चानल वेहूं सुगाम और मेरे चानल पर फिर से एक बर आपको स्वागत है और इस समय रात का बच्चरा है दस जी हाँ और मैं अभी एक शादी से होके आईगू और आप सब के साथ भी ऐसा होता होगा इस्पेशली थाइराइट पेशेंट पिसी ओडिव पेशेंट या फिर जिनको शुगर लावल बढ़ा रहता है उनके साथ क्या होता होगा कि जब वह कुछ ऐसा वैसा खाना खालेते हैं उनके बोडी तुरंत ही सूज जाती है स्वेल कर जाती है तुरंत ही लगने लगता है क जो है बहुत तेजी से मेरी बोडी पे चड़का है मैं 10 से 12 किलो वजन मैंने बढ़ा लिया सेम यही कंडिशन मेरे साथ अभी है जस मैं अभी आई और यू नो कि इतना अच्छा खाना देके कोई भी नहीं रोक सकता है और मैं भी नहीं रोक पाई अपने आको मैंने भी जी से 12 किलो वजन बढ़ा किया है मैं यह एक मैंन मैं बढ़ा अक्षार अबतना देके कोई प्रोक प्लान नहीं बीजाए Kalau मुझे कापी हेवी हेवी सा फिल हो रहा था, मुझे लग रहा था कि मैं क्या करूँ? कुछ लाइट सा फिल करूँ और जस्ट भई मैं एक टी बनाने जा रही ती और जस्मेराबल है ने बोला कि क्यो ना तुम इसका वी वीडियो शूट कर लो मैं अच्छा एडिया है तो मैं जस्त एक वीडियो शूट करने जा रही थी वीडियो शूट मैंने सूचा चलिए आप लोग के साथ भी इस टी कर ले और मेरी टी भी बन जाएगी तो टी आपके साथ बनाती हूं इस टी के आउसम बैनिफिट है अन्टी बैक्टिरियल है एंटी फंगल है बेट जिन लोगों का यह वाला है वह तो जाएगा ही जाएगा इस टी का सबसे प्लस प्लॉइंट यह है कि आप जब भी कुछ ऐसा जंग पूट खाते हो या पेर कहीं शादी वाला खाते हो या पेर इस रखा खाते हो यह इंस्टे बढ़ते हैं लिग उससे पहले जिन लोगों ने चानल को लाइक नहीं किया पटापट से चानल को लाइक करिये और बैल आइकन को प्रेस करना बिलुकुल भी मत बूलिएगा तो चलिए चलते हैं वीडियो के तरह है जिन में आ गई हो और आपी बैने चुड़ाया एक पान पान में डाला एक बड़ा वाला कप नहीं और आमल से बताऊं को 300-350 आमल आपको यह लेना है ठीक है इसे हलका सा गरम होने दीजेए देर उसके बाद आपको जो नेक्स्ट इंग्रीजिएंट लेना आइं ठंड में सब क्या पाड़ा होता है इस जिंजर और यह मतलब बहात है इसे आपको जिससे आप चाहेगी तो इससे दीज देना है पूरा पूरा एक इंच का तुप्रा तो यह आप टालोगी दैन इसके बाद जो नेक्स नेक्स इंग्रीडियेंट है आपको सड़्टी से विए अच्छे से बचाहें जाएं अब आप सड़्टी देना हैं पिंच ओ टर्मरीक एंड वन इंग्रीडियेंट मोर और सारी चीज़ें आपको एक चलने हैं यह अजवाइन यानि कारम सीट्स आप टेबने स्पून आपको यह डालना है और सारी यह पुझे तरह से खॉल गई है और उसे खॉलने का और टाइम मिंग जो है तो से तीन मिनट को खियेगा धीमी आज में पहले टेज कर दीज़ेगा जब यह बोल होने लगे तैन थीमे कर लिए आपसको तो से तीन मिनट आपको बॉल करना है अब इससे आपको इस्ट्रें क जब भी आपको लगे आपने कुछ हैवी खाया है जंग फूट खाया है राइस खाया है या फिर आपने बहार टीनर किया है लंच किया है ऐली फूड या पिर आपको बोडी में प्रॉर्ट लगे और ड़र लगे मार्श पेशियो में दढर लगे आप यटी ले सकते हैं बनाने वाली टी है हार इंग्रेट आपके गर में ऐसा नहीं है अगर अभी भी शादी से आए हो तो आप ये टी बना के पी सकते हो आपको लेट नहीं करना चाहिए क्योंकि ये इंग्रेट आपके किजन में ही होंगे वीडियो चला सब इंफॉर्मेटिव लगा हो तो भर भर के लाइक करिएगा चानल पसमें आ तो पड़ा पड़ से सब्सक्राइब होएगा तो मिलती हूँ बहुत ही जल्दी एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई